हलो एवरीवन वेलकम टू सून अकेडमी आज है अठाइस जून दोजार बाइस एंड इस वीडियो हम लोग देखेंगे आज का प्रिलिम्स प्लस इस वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले आप सून अकेडमी के यूटूब को चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने बेल तो आने वाले सभी वीडियोस के नोडिकेशन आपको मिलते रहें आप सून अकेडमी को इंस्टाग्राम टेलीगरम ट्विटर सब जगा कर सकते हैं and सबका लिंक इस वीडियो के डिसक्रिप्टिं में है इस वीडियो का प्रिलिएप आपको हमारे टेलीगरम के चैनल पर मि स्रीज यह लॉंच हो चुका है आप इसके बारे में एडमिशन जल्दी स्टार्ट हो जाएगा एंड इसके बारे में एक सेपरेटेड वीडियो अलड़ी अपलोड है चैनल पर आप जाकर वेब साइट पर साइड डिटेल पढ़ सकते हैं मॉक टेस्ट भी सुरू होने वाला ह जो कि 31 जुलाई 2022 को होगा एंड आप लोग इसका भी वीडियो सेपरेटेड वीडियो है आप उसको जाके देख सकते हैं सारे वीडियो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे हमारा जो पहला आर्टिकल है यह है जोतिर गम के बारे में जोतिर गम की ब इपेंडन्स ओके एंड इस मतलब यह तो जोतिर गम है इसको संगीत नाठक अकेडमी प्रेजेंट कर रही है एंड इसको वर्ल्ड म्यूजिक डे के अउसर पर सेलिब्रेट किया गया अकर हम अगर बात करें वर्ल्ड म्यूजिक डे का तो यह 21 जून को होता है 21 जून को मार क्या करना है आपको संगीत सुनते सुनते योगा करना है राइट संगीत और योगा एक साथ में करना है तो दोनों एक ही दिन होता है 21 जून को हर साल होता है अब चलिए हम बात करते हैं अपने नेक्स आर्टिकल की जो हमारा नेक्स आर्टिकल है यह है पी जी आई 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 स्कीम के बारे में अगर पी जी आई आई की बात करें तो इसको बोलते हैं पार्टनर्सिफ और ग्लोबल इंफ्रस्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट स्कीम एंड ये बिसेकली जी सेवन कंट्रीज के जो लीडर्स हैं उनके द्वारा इसको अर्गनाईस किया जा रहा है मत चलिए नीचे कमेंड बताईए कि जी सेवन में कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं इसको पहले जी एड बोलते थे बट बाद में लोगों ने रूस को बाहर कर दिया तो ये तब से जी सेवन हो गया था अब रूस को लोगों ने क्यों बाहर किया था क्योंकि रूस ने क्रीमिय पर अपना कब्ज़ दमाली आता जो कि युक्रियन का पार्ट था राइट एंड इस पे सम्मंदित क्वेस्टन आ भी चुका है यूपी यसी में पहले एक दो साल पहले आ गया था राइट अब चलिए हम बात करते हैं इस इसकीम के बारे में देखें यह जो इसकीम है यह बिस करेंगे यह लोग जैसे कि जो क्लाइमेट चेंज हो गया या फिर ग्लोबल हेल्थ को इंप्रूब करने की बातो गई या फिर जेंडर एक्क्वेलिटी या फिर डिश्टल इंफरस्ट्रेक्टर को करने की बात तो यह लोग इन सब आस्पेक्ट के लिए 600 बिलियन डॉलर का fund देने की बात कर रहे हैं किसमे PZII scheme में अब चलिए हम लोग देख लेते हैं कि G7 में कौन-कौन से हैं तो यह देखे यह सारे लोग हैं G7 के leaders आप चलिए नीचे comment बताइए कि G7 में कौन-कौन से countries आती है Right, so that आपको एक मोटा-mोटा आइडिया होना चाहिए कि France होता है कि जर्मनी होता है कि नहीं यूके होता है। mom mtl. झाब यानि के कैनेडा होता है की नहीं तो आपको इतना एक आईडिया होना चाहिए कि जी सेवन में कौन-کौन-कौन-सी कंट्री शाती हैं ओकि अब चलिए हम लोग देखते हैं इडी ऐनने के बारे में इडी ऐनने मतलब इनो electronic dna नहीं होता बलकि e मतलब होता है environment dna अब क्या होता है एक सकंड एक्जाम में अक्सर e waste test करके आता है question या फिर e computer करके आता है तो जहां पर e होता है हम उसको basically electronic से जोड़ते हैं बट यहां पर अगर exam में आ गया e dna is associated with computer hardware something something right तो कई सारे option देगा तो इसमें आपको इसको environment से relate करना होगा अब हम यहां पर बात करते हैं कि environment dna क्या होता है अब चलिए हम एक बाद पहले देख लेते हैं कि जो dna word है यह क्या है जो dna होता है जो इंसान के body होती है human की उसमें काफी सारे cells होते हैं cell के अंदर आपका nucleus होता है and nucleus में chromosome पाया जाते हैं जो chromosome में RNA भी होता है dna भी होता राइट तो dna यह वह वाला dna है and dna में काफी सारे information छुपी होती है basically इसमें genetic information छुपी होती है all right अब हम बात करते हैं environment dna के बारे में तो देखिए इंसानों की बात तो हो गई अब हम बात करते हैं कि जो हमारे अर्थ पर जो biodiversity है कहां पर कौन कौन से animal रह चुके हैं या फिर रह रह गर हम उसको पता करना हो या तो हम उसको simply count करें या फिर हम वहां का एक छोटा सा हिस्सा का कोई भी sample ले ले और फिर हम उसको investigate करें कि या यहां पर कौन कौन से animal के डियर ने पाय जाते हैं जैसे कि एगर हम तालाब में गएं वहां पर हम वहां का जो waste वहां का जो कुछ water होता है या फिर वहां का जो sand होता है मिट्टी होती है हम उसको इकठा कर ले और हम उसको lab में जाके उसका क्राम analysis करें तो हम वहां पर find out कर सकते हैं कि यहां पर इस इस animal का ऐसा डियर ने मिल रहा है मतलब यहां पर यह यह animal रहा होगा यहां पर यह यह animal रहा है आप यह ओसन का sample ले सकते हैं उसके साथ साथ हम जो terrestrial होती है मतलब कि जो जमीन होती है फुग जो अर्थ लैंड होता है लैंड होता है हम वहां का भी sample लेके इसकी जानकारी इकठा कर सकते हैं अब क्या है कि जो बोडी सेल्स है वह तो सब जगा रह सकता है वह तो एयर में भी रह सकता है वह तो लैंड पर भी रह सकता है वह तो लिक्विड यानि की जली वातावरण में भी रह सकता है तो सब जगार आ सकता था तो हम इसको कहीं से भी हम सैम्पल लेकि हम इसका लेबरेटरी में हम इसका investigation कर सकते हैं अब हमारा जो next article है यह है radio access network के बारे में हैं अगर हम radio access network की बात करें उससे पहले हमको mobile phone का generation समझना चाहिए पहले one जी चलता था फिर 2G आया फिर 3G आया एंड उसके बाद 4G अभी 5G के आने की बाद चल रही है राइट अभी इंडिया में 5G को मेभी 2023 में लांच करने की बाद चल रही है तो इसके लिए एक रेडियो एक्सिस नेटवर्क सेटप किया जाएगा सो दैट चीजे बहुत स्मूधनी काम कर सकें सो दैट जो लिटेंसी रेट होता है वो कम हो सके अभी क्या है 4G में जो लिटेंसी रेट है वो काफी जादा है वो हंड़ेट वो टेंस से लेके हंड़ेट माइक्रो सेकंड है अगर अगर 5G की बात करेंगे तो आँप ढला जो लिटेंसी रेट होगा वो लेस देन 1 माइक्रो सेकंड हो जाएगा अगर मैं बात करूँ कि लिटेंसी रेट क्या होता है तो इसमें basically आपका network कितना lag कर रहा है जैसे कि हमने भेजा है लो हमने भेजा है लो send किया मैंने दूसरे अपने किसी मदब दोस्ते पास तो क्या हुआ उसके पास लगबग 4 या 5 सेकंड में वो जाएगा अब यह जो 5G आएगा तो यह चीज़े इसमें बहुत ही कम हो जाएगी तो चीज़े बहुत फास्ट हो जाएगी और जो उसमें डाउनलोडिंग स्पीड होगा वो बहुत ज्यादा हो जाएगा अभी जैसे 4G चला है 4G में जो डाउनलोड स्पीड होता है वो 100 Gbps पर सेकंड है जो 5G आजाएगा उसमें जो डाउनलोडिंग एन अप्लोडिंग स्पीड बहुत होगा वो लगबख 20 Gbps हो जाएगा अब यह हो गया जन्रेशन के बाते में अब हम बात करते हैं कि जो 4G रहन है इसमें क्या अलग है देकि जो 4G रहन है हम इसमें बेसेकली जो हमारा कोर नेटवर्क होगा जो 4G में कोर नेटवर्क है यह है HW डेवलपमेंट पर बेस है अब लेकिन जो हमारा 5G आएगा यह इसमें क्लाउड पर बेस हो जाएगा तो इसके लिए जगा जगा पर टावर होने चाहिए क्लाउड पर होगा यह HDN पर होगा अब इसमें क्या होगा अब देखिए इसमें हमको फिर अलग-अलग मतब काभी साए लोकेशन पर नेटवर्क चाहिए होगा अब चुकि यह 5G है जो हमारा 4G था उसमें लगवग एक लाग सब्सक्राइबर आसपास में रह सकते थे लेकिन जब 5G आ जाएगा तो यह 10 इस्टू 6 मतलब कि 10 लाग सब्सक्राइबर एक जगा का हमको बैक अप लेके चलना पड़ेगा इसलिए जो हमारा नेटवर्क होगा वो रैन पर डिपेंड करेगा विकॉज आप एक लाउड इस्टूरेज की बात होगी यह सब यह जो है यह क्लाउड पर बेस्ट होगा यह टेकनोलजी तो तो यह जो रैन है 5G रैन है यह न्यूज में है बट एक्जामनेशन में कैसे आएगा क्वेशन 5G रैन is associated with या फिर इसमें इसका कुछ टेकनोलजी पूछ लेगा इसमें या फिर लीटेंसी रेट पूछ लेगा कि इसका लीटेंसी रेट कितना है ठीक है चलिए देखते हैं नेक्स्ट आर्टिकल यह है DST IISC इनर्जी स्टोरेज प्लेटफॉर्म के बारे में हम अगर इसकी बात करें तो IISC बैंगलूरू के साइंटिस ने कुछ एक टंग्स्टन के जैसा जैसे कि टंग्स्टन हो गया उसी के दर कुछ एक लेयर की खोज किया है जिसको हम लिथियं आयोन बैटरी में यूज कर सकते हैं अभी जो हमारा लिथियं आयोन बैटरी है उसका कुछ यह है इस ट्रक्चर अगर हम इसकी बात करें तो आप इसमें देखी यह जो हमारा पहला है यह कौपर बेस्ट है यह एनोड है यह वीक हो जाता है यह गल जाता है और इससे हमारी बैटरी भी खराब हो जाएगी बट अगर हम यहाँ पे कुछ टंग्स्टन लाइन सेरेमिग मेटल अगर हम यहाँ पे आयट कर देंगे जैसे कि पिन चंद कर लेते हैं और में का साइज भी चंद करें जैसे कि यह हमारा टंगस्टन-like कुछ मैटल हो गया कि जो कि सेरेमिक बेस होगा तो एक सकते हैं चेरेमिक बेस पर होगा तो इसकी जो बैटरी की क्वाल्टी है जो बैटरी का लाइफ है वो इंक्रीज हो जाएगा तो यह था न्यूज में अबाउट डी एस्टी आइस्ट इंजिनिरिंग इस्टोरेज के बारे में राइट चलिए देखते हैं नेक्स्ट आर्टिकल यह हर्मिट के बारे में हर्मिट का क्या मतलब होता है द दूर रहता है हम उसको हर्मिट बोलते हैं या फिर आप सिंपल बोलने की साधूसंत हर्मिट एक इस्पाई वेयर है जो की अभी न्यूज में है जिसको मतब जिससे दोनों प्लेटफॉर्म जैसे की आई-ओ-एस एंड एंड अभी जादा तर मार्केट में चलता है तो आई आप अपने फोन को थोड़ा बच कर यूज करें तो यह क्या करता है यह विसक्री आपके कंप्यूटर से या फिर आपका जो भी गैजट्स हो उससे यह डेटा चोरी करके किसी थर्ड पर्सन को भेज सकता है उसके बाद अब हमारा है नेक्स्ट आर्टिकल सान स्पॉर्ट स कि जो हमारा स्थान है यह हमने एक सं बना लिया आलड़ि एक सथान है तो मैं फिर क्यों बना रहा हूं दूसरा ओके यहां पर आप यह देखेंगे जैसे यह चोटा चोटा एरिया है यहां पर यह ब्लैक है और बाकी आप और जगह देखेंगे जैसे कि यह वाला एरिया है यहां पर ओरेंज कलर में है तो यहां का टेंपरेचर बहुत ज्यादा है जहां पर ओरेंज कलर में है वहां का टें spot दिखता है बट यहां पर आगे चलके एक जैसे कगर हम वहां के respect में बात करें तो flares निकलेगा जैसे कि अगर हम अर्थ के respect बात करें तो यहां पर जॉआला हुखी औगर marc बनेगा बट यह वहां पर flares निकलेगा अब जो flares होते हैं ये बहुत नुकसान दाई होते हैं किसके लिए ये जो भी हमारे electronic gadgets होते हैं या फिर जो भी हमारे satellite होते हैं ये उनके लिए खराब होते हैं मतलब ये उनको effect कर सकते हैं तो ये चीज था news में sun flares आपको बिसक्री क्या होता है फिर sun spot हो गया राइट and Corona हो गया अब हम बात करते हैं Corona क्या होता ये sun का outer range का जो area होता है यहां का temperature बहुत ज़्यादा होता है इसको हम Corona बोलते हैं तो ये visible नहीं होता है ये जो Corona होता है लिए जो Corona होता है तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आर्टिकल यह है एक सकंड उदेपुर का बड़ विलेज यहां पर इसको वेटलेंड घोसित किया जा चुका है तो अगर हम बड़ विलेज की बात करें तो यह कम्यूनिटी ड्रिवेंड कंजर्वेशन एफर्ट है जहां पर वहां पर जो मेनार एरिया पड़ता है काँ पर उदेपुर डिस्टिक में राजस्तान में उसको वेटलेंड के तोर पर नोटिफाइट किया गया है और उसको आगे चलके रामसर साइड भी घोजित किया जा सकता है and at present राजस्तान में केवला देव है जो कि भरतपूर में हैं एंसांबल लेके तो आप लोग के प या फिर आप किसी अन इस्टेट से हैं जैसे कि अगर आप बिहार से हैं या फिर एमकी से हैं तो वहां पर कौन-कौन सी रामसा साइग लोकेटेड हैं आपको बस इसका मैप में उसका नाम देख लेना है बाकी कुछ नहीं करना है और लाइस जाइस तो यह था आज का हमारा प अपने सभी दोस्तों को सेयर करें इस वीडियो का पीडियाफ आपको हमारे टेली ग्राम चैनल सुन्ड अकेडमी यूपीएस्टी पर मिल जाएगा इसका लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है तो टेक क्यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू थ हुआ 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 है